Alt Command Part 3 आज हम solve करेंगे एकसल में सबसे पहली Command है WQ Tab जाने कि Alt के साथ WQ Tab हम use करेंगे तो हम सेल का size इंक्रीज करकते हैं तो बढ़ाके हमने इंक्रीज कर लिया है दूसरी command है Alt H F S जो हमारे TextS के Site को इंक्रीज करते है जैसे मुझे इस text के size करना है alt hfs अब मुझे size का 22 करना है तो बढ़के 22 हो जाएगा तो alt के साथ h am यूज़ करेंगे रोग के according center में आ जाएगी यदि हमें ये column के according center में लानी है तो alt h ac यूज़ करेंगे alt h ac तो column के according center में आ जाएगी उसके बाद next command है हमारी h a r जो right side में लेकर आएगी alt h a r तो इस text को right side में रखेगी उसके बाद इस text के अंदर underline करना है तो alt h 3 simple हम यूज़ करेंगे और underlines होकर देगा उस text के अंदर यदि हमें double underline लेका आनी है तो alt h 3d हम यूज़ करेंगे double underlines होकर देगा ऐसी बहुत सारी amazing tricks के लिए हमारे साथ जुड़े रहे ना काईज